भारत ने साउथ अफ्रीका को तीन वनडे मैचों की सीरीज के पहले मुकाबले में आठ विकेट से हरा दिया। इस जीत के साथ ही उसने सीरीज में पहला मैच की बढ़त हासिल कर ली। इस मैच में टीम इंडिया के लिए अर्शदीप सिंह ने पांच लिए और आवेश खान ने चार विकेट तोड़े। इसी के साथ अर्शदीप को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। अर्शदीप ने जीत के बाद कप्तान केएल राहुल का जमकर धन्यवाद किया और पांच विकेट लेने का श्रेय उन्हीं को दिया। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी इंडियन टीम को सपोर्ट करते रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में जरूर बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं। अर्शदीप का यह चौथा वनडे मैच है। उन्होंने इससे पहले तीन मैचों में एक विकेट भी नहीं लिए था। अर्शदीप ने कहा, तीन मैचों में एक भी विकेट नहीं लिया, जिसके कारण वह काफी दबाव में थे। लेकिन आज के मैच के बाद साउथ अफ्रीका को दादी नानी सभी याद दिला दी। ऐसा धमाकेदार प्रदर्शन क्या कि साउथ अफ्रीका अर्शदीप को भूल नहीं पाएंगे। अब पांच विकेट लेकर मैं काफी खुश हूं। पिच से शुरुआत में तेज गेंदबाजों को मदद मिल रही थी। हमारी योजना उन्हें बोल्ड या एलबीडब्ल्यू करने की थी, यह सफल रही। अर्शदीप ने 10 ओवर में सैंतीस रन देकर पांच विकेट लिए। जोहानिसबर्ग के न्यू वांडरर्स स्टेडियम में दक्षिण अफ्रीका के कप्तान एडेन मार्करम ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया। उनकी टीम को 116 रन पर सिमटा दिया। जवाब में भारतीय टीम ने सिर्फ 16.4 ओवर में 117 रन बनाकर साउथ अफ्रीका को हरा दिया और भारत ने जीत हासिल की। भारत के लिए डेब्यू करने वाले साई सुदर्शन ने नाबाद 55 रन बनाए थे। उन्होंने 43 गेंद की पारी में 9 चौके लगाए। अय्यर ने 45 गेंद में बावन रन बनाए थे। उन्होंने छह चौके और एक छक्का लगाया। ऋतुराज गायकवाड़ पांच रन बनाकर आउट हुए। तिलक वर्मा एक रन बनाकर नाबाद रहे। दक्षिण अफ्रीका के लिए वियान मुल्डर और एंडिले फेलुकवायो ने एक एक विकेट लिए।